हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको आज की लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये है जो कि आप देख रहे हैं हेडलाइंस में क्या है, वन व जलवायु विभाग में 1801 पदों पर होगी बहाली। तो क्या है, पर्यावरण वन एवं विभिन्न सेवाओं के लिए 1801 पद है जो कि रिक्त हैं और इन पदों पर जल्द से जल्द बहाली प्रक्रिया के लिए जो कि माननीय मंत्री जो हैं वो निर्देश भी दिया है। उन्होंने कहा है कि आम जनों संबंधित योजनाओं को धरातल पर और मानव बल की कमी को है जो कि दूर करना है। उसमें कौन कौन सा पद है और ये इसमें जो वर्तमान में है जो कि क्या क्या चीज़ का चल रहा है उसका दिया हुआ है। रोस्टर क्लियरेंस, अभी जो वैकेंसियाँ जो डिले हो रही है उसका कारण क्या है, रोस्टर क्लियरेंस। और कौन कौन सी है, वन के क्षेत्र के पदाधिकारी, वनपाल, वन रक्षी, निम्न वर्गीय लिपिक, आशु लिपिक और अमीन के नियुक्ति हेतु संशोधित रोस्टर क्लियरेंस की कार्रवाई की जा रही है। और वाहन चालक के पद पर नियुक्ति के लिए संतावन सफल अभ्यर्थियों की अनुशंसा की गई है और नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक लगा दिया गया है। जो चालक है 24 अक्टूबर को इसका अगली तिथि, मतलब 1801 क्या ये जो लिखा हुआ है 1801 क्या उतने पदों पर बहाली, यहाँ जबकि लिखा हुआ है कि सिर्फ किस पर है, आशु लिपिक, अमीन, निम्न वर्गीय लिपिक, वनरक्षी, वनपाल, वन, ये सब कहीं रोस्ट, मतलब ये जो लिखा हुआ है सिर्फ इसी पर वैकेंसी आएगी। और जो वैकेंसी जो आप देखेंगे यहाँ पर वो किस लिए है, वो कुछ कुछ प्रमोशनल पद हैं। आपको मैं बताता हूँ कि प्रमोशनल पद कौन कौन से हैं। तो ये क्षेत्र के पदाधिकारी ये किससे आएगा, वन क्षेत्र के पदाधिकारी ये BPSSC से आता है। ये किससे आता है, इक्यावन पद है जो कि खाली है। वनपाल फॉरेस्टर ये किससे आता है, CSBC से आता है। किससे आता है, CSBC। ये भी 346 पद है जो कि आएगी, जो बहुत दिनों से है जो कि, तो ये सब क्या है, रोस्टर क्लियरेंस का काम चल रहा है। कब तक आ सकती वैकेंसी, तो एक दो महीने के अंदर है जो कि ये बहाली है जो कि आ सकती है। तो ये जो बहुत सारे लोग जो इंतज़ार कर रहे थे कि CSBC से कि फॉरेस्टर का कितना होगा और ये जो वनरक्षी है इसका कितना होगा, Forest Guard का, वनरक्षी का सबसे ज़्यादा जो CSBC से 1113 वैकेंसी है जो कि ये आएगी। कितनी आएगी, 1113। निम्न वर्गीय लिपिक किसका है जो कि इंटर लेवल से आएगी, ये 46 पद जो है अभी खाली है, ये सॉरी सड़सठ पद खाली है इसका। उच्च वर्गीय लिपिक का नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी, आप आप कहिएगा कि यहाँ पर तो दिखाया गया उच्च वर्गीय लिपिक प्रमोशनल पद है, उसको प्रमोशन दे के देना है। ये BIHAR में जो कि उच्च वर्गीय लिपिक की डायरेक्ट बहाली नहीं निकलती, झारखंड में CGL के थ्रू है जो कि निकलती है। और प्रधान लिपिक की भी 25 पद ये भी नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी, ये भी प्रमोशनल पद है। और सहायक प्रशासनिक अधिकारी का भी नहीं आएगी, ये भी प्रमोशन होके बनता है, निम्न वर्गीय, उच्च वर्गीय, प्रधान लिपिक, मतलब ये तीनों पद जो है आपको ये नहीं रहेगी, मतलब 46, 25 और 3 ये पद है जो कि नहीं रहेगा, क्योंकि ये प्रमोशनल पद है, ये सीधी भर्ती में आपकी जो वैकेंसी निकलती है वो सीधी भर्ती पर निकलती है। और प्रमोशनल पद पर है जो कि वो प्रमोशन जो कार्य कर रहे हैं कर्मी हैं उसी से आशु लिपिक के इसमें है जो कि चौंतीस पद ये जरूर आएंगे, क्योंकि आप यहाँ पर लिखा भी है कि रोस्टर क्लियरेंस का है जो कि काम चल रहा है। अमीन का है जो कि अठारह पद है जो कि इसमें ये भी आएगी। नहीं, अमीन आशु लिपिक की सॉरी सोलह पद है, ये भी नहीं आएगी। आशु लिपिक की अठारह है और प्रारूपक की है जो कि सोलह है, चालक का बेरासी है। टोटल है जो कि अठारह सौ एक, तो इसमें लगभग मान के चलिए सत्रह सौ के आसपास है जो कि वैकेंसी है जो कि रियल में खाली है। आनी किससे है? बी पी एस एस सी से, सी एस बी सी से और B S S C inter level से। इंटर लेवल के हालांकि वैकेंसी निकल चुकी है। ये तो हो गई आपको वन विभाग में। अब कृषि विभाग में जो कि बहाली का क्या स्थिति है, तो कृषि विभाग में इस साल चौदह सौ सत्ताईस पदों पर बहाली होगी। इनमें प्रखंड कृषि पदाधिकारी का आठ सौ छियासठ छियासठ जो है पदों पर बहाली की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। सहायक निदेशक समकक्ष अनुमंडल कृषि पदाधिकारी के एक सौ पचपन, सहायक निदेशक उन्नीस पदों पर चयन प्रक्रिया भी अंतिम। वहीं सहायक निदेशक रसायन बीस पदों पर, सहायक चार पदों पर बीपीएससी को अधियाचना मतलब बीपीएससी को भेज दिया गया है। सहायक निदेशक पौधा संरक्षण के ग्यारह पदों की बहाली अंतिम चरण में है और निरीक्षक मापतौल के चौंतीस पदों पर प्रक्रियाधीन, प्रखंड उद्यान पदाधिकारी के तीन सौ अठारह पदों पर, मतलब ये सब अभी सारी प्रक्रिया में, मतलब ये लोग को नियुक्ति है जो कि जल्दी मिलेगा। तो ये सब है जो कि आपको है, लेकिन यहाँ पर है जो कि ये बहाली है जो कि ये आ सकती है आपको। जो सी एस बी सी का जो इंतज़ार कर रहे हैं हम Forest Guard फॉरेस्टर का, उनके लिए बहुत बेहतरीन मौका है। और तो ये है जो कि एक दो महीने के अंदर है जो कि रोस्टर जैसे ही क्लियर होगा, मतलब BIHAR में इलेक्शन से पहले जो कि बहुत सारी C B S S C, C G L four हो गया, ये सब हो गया, और इंटर लेवल का अभी नहीं है क्योंकि प्रक्रिया में है, तो वो उसमें थोड़ा समय लगेगा क्योंकि अभी उसकी परीक्षा होनी है और ये परीक्षा कब होगी बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि दिसंबर में होगी, जनवरी में, तो ये कभी क्लियर नहीं हुआ है। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। और है आठ सौ जो है पशु चिकित्सा का क्या स्थिति है, तो पशु चिकित्सक का नियुक्ति का नियमावली है जो कि संशोधन जो है कर लिया गया है और इसमें जो है आपको ये माना जा रहा है कि प्राधिकृत समिति को भी हरी नवंबर के अंत तक इसे कैबिनेट में, कैबिनेट की स्वीकृति मिलते ही पशु चिकित्सकों की नियमावली के अनुसार है जो कि स्नातक डिग्री जो है पशु चिकित्सा में होना ही चाहिए। अधिक योग्यता अभ्यर्थियों को पहले लिखित परीक्षा पास करनी होगी, लिखित परीक्षा के बाद साक्षात्कार होगा, इसके बाद अंतिम चयन रूप से राज्य तकनीकी सेवा आयोग से हम पशु चिकित्सकों को बहाली का प्रावधान किया गया है। और ये मूल कोटि में है जो कि पाँच बरस से, मतलब इसमें आठ सौ से अधिक है जो कि वैकेंसी है जो कि जारी होगी। और राज्य में जो कि दो हज़ार नब्बे पद है जो कि पशु चिकित्सक का है, लेकिन उसमें से मात्र है जो कि आपको बारह सौ पचास ही है और पैंतीस से चालीस कम है। तो ये जो है ये भी तकनीकी सेवा आयोग से है जो कि दो तीन महीने के अंदर है जो कि ये बहाली है जो कि आने की उम्मीद है।
अब आते हैं दूसरी खबरों पर। तो क्या है, जेई जो है नीट का है जो कि आपको मेंस का है जो कि जनवरी व नीट चार मई को है जो कि संभावित है। तो इस बार है जो कि बदला गया है जेईई मेन का पैटर्न और चार मई 2025 को होगा आपको नीट का, और पहला सत्र जो है जेईई मेंस का जनवरी के अंतिम सप्ताह में होने की उम्मीद है। एनटीए जल्द ही है जो कि एग्जाम कैलेंडर है जो कि आपको जारी कर देगा और इसमें जो कि सारा चीज़ रहेगा, आवेदन प्रक्रिया ये सब है। पैटर्न में क्या बदलाव किया है, जेईई मेंस सभी विषयों सेक्शन बी वैकल्पिक प्रश्न हटा दिए गए हैं। यह बदलाव है जो कि bachelor of engineering, bachelor of technology paper के साथ bachelor of architecture planning paper two पर भी लागू होगा। तो ये सब जो कि आपको परीक्षा जो है तीन घंटे और तीस मिनट आवंटित किए जाएंगे। और ये विधान परिषद का है जो कि कल आया है, कार्यालय परिचारी, रात्रि प्रहरी, ये सब का है जो कि आवेदकों को सूचित किया जाता है कि परीक्षा जो है कब कब होगी। तो सत्ताईस दस को प्रथम पाली में है जो कि होगी कार्यालय परिचारी, दरवान, सफाई कर्मी का, और आशु लिपिक का है जो कि द्वितीय है जो कि सत्ताईस दस को ये भी लिया जाए। सीधी भर्ती पटना में ही होगी। ये भी एडमिट कार्ड जो है आपको बाईस दस से मतलब कल से ही है जो कि मिलना चालू हो गया, तो आप लोग इसको निकाल सकते हैं। सक्षमता पास 148 इसको संदिग्ध सत्यता साबित करने का इनको अंतिम तिथि दिया गया है कि आप है जो कि इसको कर ले। 26 अक्टूबर तक है जो कि डीएलएड संस्थानों में नामांकन होगा। मेरिट लिस्ट है जो कि तीसरा है जो कि जारी कर दिया गया है, तो इसको 27 अक्टूबर तक है जो कि इसको अपडेट करना प्रशिक्षण संस्थानों को। और ट्राई थ्री का जो लोग इंतजार, रिजल्ट का जो इंतज़ार कर रहे हैं वो पंद्रह नवंबर को भी रोस्टर के रेंज वाले का, तो पंद्रह नवंबर के बाद ही है जो कि उसको जारी रिजल्ट हो जो कि जारी होने की उम्मीद है। तो इन्हीं अपडेट के साथ धन्यवाद।